Hello guys, welcome to my channel. मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके सामने अपना नाइट dinner routine शेयर कर रही हूँ। वैसे तो हम हल्का फुल्का ही खाते हैं डिनर में, बट आज कुछ स्पेशल बनाने का मन था, जिसमें मैं आलू पूरी, हलवा और रायता बनाने जा रही हूँ। चलिए आइए, अब मैं अपना डिनर बना लेती हूँ। तब तक हस्बैंड भी आ जाएंगे, मेरा डिनर भी तैयार हो जाएगा। ठीक है, आप आगे का व्लॉग एंजॉय करिए। यहाँ पर मैं Aalu ki sabji बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ, जो हम डेली मसाले यूज करते हैं, कोई इसमें मैंने स्पेशल मसाला नहीं यूज किया है। और बहुत ही जो कहते हैं ना जीरे वाले आलू, वो वाले हैं, बस थोड़ी मैं ग्रेवी वाली बनाऊंगी। अब मैं यहाँ पर आलू को मैश करके इसमें डाल देती हूँ और उनको अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेती हूँ। ये देखिए, इनको ना हम ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। मैं थोड़ा पानी डालूंगी इसमें। देखिए सब्जी अब इधर पकती रहेगी इतना, और मैं दूसरे साइड मैं हलवा बनाने की तैयारी कर लेती हूँ और ये इसको पकती रहेगी ये साइड में। तो मैंने यहाँ पर कुछ टमाटो लिए थे और हरा धनिया और खीरा लिया था, तो उनको भी वॉश करके रख देती हूँ। अब देखिए मैंने हलवा बनाने की तैयारी कर दी है। तो ये घी मेरा घर का ही है, देसी घी जो मलाई से बनाती हूँ। मैं हलवा कभी भी और किसी चीज़ में नहीं बनाती, देसी घी में ही बनाती हूँ हमेशा। यहाँ पर लिया मैंने एक एक पहिया से कम ही है सूजी, ये थोड़ी सी कमी होगी, तो इसको मैं अब भून लेती हूँ अच्छे से। ये देखिए मैंने इसमें थोड़ा घी कम पड़ गया था ना, तो मैंने फिर और घी डाला था इसके अंदर। ये देखिए सूजी बन भून कर एकदम तैयार है, अच्छे से भुन गई है। चाहे तो हम सूजी को एक साइड में प्लेट में निकाल के तब भी पानी को पका सकते हैं, बट मैं यहाँ पर इस, उसके अंदर ही पानी डाल रही हूँ और फिर उसी के अंदर चीनी डाल दूँगी। हलवा तो कई तरीके से भी बनता है, मैं इसी तरीके से यहाँ पर बना रही हूँ।
मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है इसमें सूजी के अकॉर्डिंग, और एक कटोरी चीनी की डाल दी है यहाँ पर। उधर मैं सब्जी को भी चेक कर लेती हूँ, इतना लगभग सब्जी भी बनकर तैयार है मेरी। और ये देखिए हलवे में भी उबाल आ गया है। इसको मैं थोड़ी देर ढककर पकाऊंगी। ये देखिए हलवा बनकर तैयार है। अब मैं इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देती हूँ। एक बार आपको बैक कैमरे से दिखाती हूँ। ये देखो हलवा एकदम दानेदार बना है और खाने में भी बहुत टेस्टी बना था। देखिए अब मैं गैस बंद करके इसको साइड में उतार देती हूँ। अब मैं हरा धनिया साफ कर रही हूँ यहाँ पर, क्योंकि मुझे सब्जी में डालना था ना हरा धनिया। ये देखिए दही का रायता मैं यहाँ पर बनाने जा रही हूँ, टमाटो और खीरे का रायता। ये बहुत अच्छा लगता है रायता। इसमें मैंने ऑनियन नहीं डाला है क्योंकि शाम को ना ऑनियन खाते हैं तो ना मुंह में से स्मेल आती है, तो इसलिए हम ऑनियन नहीं खाते हैं शाम को, स्किप करते हैं खाने के, क्योंकि ये बहुत ही स्मेल आती है फिर बाद में। ये देखिए, और अब मैं इसके अंदर सोल्ट और जीरा पाउडर डालूंगी, जो मैं घर पर बनाती हूँ जीरा पाउडर, जीरे को भूनकर पाउडर बनाती हूँ ना, तो वो मैं इसके अंदर डालूंगी। और ऊपर से डाल देते हैं हरी पत्ती। बहुत ही अच्छा रायता बना था। अब मैं सब्जी में हरा धनिया डाल रही हूँ, ये देखो। और उसके बाद आटा गूंदूंगी, क्योंकि पूरी के लिए आटा भी गूंदना है ना। आटा चावल मैं नीचे ही रखती हूँ, जो मेरे पास दो ड्रम है ना स्टील के, एक में चावल रखती हूँ और एक में आटा रखती हूँ। तो नीचे से मैंने आटा निकाल लिया है, अब मैं आटा गूंदना स्टार्ट कर दिया है यहाँ पर।
आटा मेरा गूंद कर तैयार है और मैं अब बनाऊंगी पूरी। और ये भी आ गए थे इतना ऑफिस से ना। ये देखिए पूरी बनाना मैंने स्टार्ट कर दिया है। मैं पूरी बनाती जाऊंगी और ये खाते जाएंगे क्योंकि गरम गरम ही अच्छी लगती है। फिर मैं ये कह भी रहे थे कि तू सारी इकट्ठी बना ले फिर इकट्ठी खा लेंगे। मैंने कहा नहीं, आप गरम गरम खाओ। ये मेरे पीछे ही खड़े थे और मुझसे बातें कर रहे थे इसी बारे में कि तू पूरी बना ले पहले। मैंने कहा नहीं, पहले आप सब खाइए, मैं बाद में खा लूँगी। तो चलिए मैं पूरी बना लेती हूँ और फिर इन सबको खाना दे देती हूँ। ये देखिए मेरी पूरी एकदम अच्छे से फूल चुकी है और सारी पूरी ऐसे ही फूली फूली बनी थी। ये देखिए करकरारी एकदम। ये देखिए, ये देखिए मेरा हलवा बनकर तैयार है। इधर सब्जी भी देखो और ये रायता और पूरी। चलो मैं आप सबके लिए भी प्लेट लगाती हूँ। ये देखो ये प्लेट आप सबके लिए, खाइए। चलो टेस्ट करके बताओ कैसा बना है। अच्छा लग रहा है ना देखने में? आया आ गया ना मुंह में पानी? कमेंट करके बताना ज़रा किस किस के मुंह में पानी आया है। चलो फिर मैं सबको खाना दे देती हूँ। ये देखिए मेरी लड़की को बर्तन साफ कर रही है, बोल रही थी मम्मी मुझे साफ करने हैं, मैंने कहा रहने दो। तो मैं यहाँ पर अब किचन समेटने आई हूँ खाना खुना खाकर। चलो मैंने कहा बर्तन धो देते हैं, किचन समेट देते हैं। तो बड़े बर्तन, बड़े बड़े बर्तन भी काफ़ी हो जाते हैं जब कुछ ऑयली खाना बनाते हैं, स्पेशल खाना बनाते हैं। तो मैं यहाँ पर किचन की सफाई करके अपना गैस गुस साफ करके और अच्छे से क्लीन कर देती हूँ।
क्योंकि मैं रात को ही क्लीन करके लेटती हूँ, सुबह को मेरे पास इतना टाइम नहीं होता है, भागा दौड़ी रहती है सुबह के टाइम बहुत ही। उधर हस्बैंड, विजय, बच्चे दोनों, उनका लंच पैक करना और दोनों बच्चों का लंच पैक करना, तो इतना मेरे पास टाइम नहीं होता है। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करना। और जो मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं प्लीज़ वो भी चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ आपको एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।